मनुस्य से भीन जीवों की इस्तरियों में भी जब आप से आप पढ़ता आ जाती है तो फिर बुद्धी से युक्तिनारी में या प्रगट हो इसमें आसर ही क्या मादा कोयल अंत्रिश गमन के पहले अपने संतान की अन्य पक्ची द्वारा पालन पोशन की विवस्था कर लेत दक्ष होती है उसके इस प्रविर्ति को महाकभी कारिदास ने भी गेशु पंडित की उपाधि प्रदान की है यजुरुएद में इसे अन्य आए दूसरे के घोसले में अपना अंडा रखने वाला पक्ची कहा गया है कागदंपती बड़े लाड़ प्यार से कोयल के संतान समझ कर पालते पोशते हैं और जब वे उन्नी योगी हो जाते हैं तो एक दिन चकमा देकर पलायन कर जाते हैं यही नहीं घोसले में यदि कोवे की कोई वास्तिविक संतान रही हो तो मौका देखकर उसे जन्म की कुछी दिन बाज नीचे गिरा डालते हैं कोयल के नीड पर जीविताई स्कूल के पक्षियों के विशेश नेमात हैं यानि यह अपना घोसला नहीं बनाती हैं या दूसरे पक्षियों के विशेश कर कोवे की घोसले के अंडों को गिरा कर अपना अंडा उसमें रख देती हैं कोवे की घोसले में अपने अंडे रखते समय को कौवे के घोशले में रख देती है। के घोशले में रख देती है। जो अपने अंडे दूसरे पक्चियों के घोशले में देती है और उसे वहीं छोड़ देती है। बेग्यानिकों का मानना है कि अपने भैभीत करने वाले दूबिवार की वज़े से ये वो शुनस्षित कर पाती है कि दूसरे पक्चियों के अंडों को कोई नुक्सान न पहुँचाए। बेग्यानिकों के अनुशार पक्चिवर के पांच परिवार इनर्टीडी, कुकूलीडी, इंडी के ट्रीडी तधा प्लिसीडी के पक्चियों अपने अंडे, चोरी चीपे या दरा धमका कर दूसरे के घोशले में रख देते हैं और दूसरा पक्चियों अंजाने में या अपने बच्चे पालती है, दूसरे तरब बेग्यानिकों के कहना है कि कोयल लडाकू पक्ची है, वो कवो को डरा धमका कर अपने मादा के अंडे कौवी के घोशले में रखवा देता है, और बेचारा कौवा कोयल के डर से उसके अंडे सेता है, वो बच्चे पालता है, अंडा रखती है, तो अंडे को छोटा कर देती है, तथा अंडे का रंग नीला होता है, अंडे से निकला, अधिकान्स पक्चियों के बच्चे पहले अंधे जैसे होते हैं, और अपने पोशक पक्ची के बच्चियों को घोशले से गिरा देती है, हने गाईड नाम का पक्षियों के घोषले में कबजा करके अपने अंडे रखते हैं। पक्षियों के घोषले में कबजा करके अंडे रखते हैं। ज्यादा न निकले। जेंगलों में पिहेकने वाला पक्षि पपीहा भी अपने अंडे चिलचिल बैवलर पक्षि के घोषले में रखाता है। बैचारे चिलचिल पक्षि की मादा कई बार तो कई कई पक्षियों के अंडे सेती वो बच्चे पालती रहती है।